हेलो दो कैसे आप लोग तो आज की इस वीडियो में आपका स्वागत है जैसा कि आप देख रहे हैं मैं एक उपो का उपो कंपनी का मुबाइल फॉन लिकाया हूं इसमें देखिए मैंने बटन प्रेस किया लेकिन लाइट जो है चालो नहीं होगा और हमारा मुबाइल फॉन जो है और यह देखिए जैसा कि बटन प्रेस करने पर भी पार बटन जो है वो वर्क नहीं हो रहा है वल्यूम अपड़न बटन जो है वो प्रपर थरीके से काम कर रहा है लेकिन पार बटन जो है उसमें दिख्क्यत आ रही है तो अब यहाँ पर प्रावलम यह है कि पार खोल के मदरबोर्ड खोल के पूरा जो बटन का स्ट्रिप आता है वह हम लोग चेंज कर सकते हैं दूसरा अप्शन यह है कि अगर मालेजिए कि स्ट्रिप सही होता है तो अपने को सिर्फ उसका बटन का जो पॉइंट होता है जो छोटा वा जो टिकली मिलता है सिर्फ वही चेंज करते हैं तो फैर मैं पहले स्कोश ठोलता हूं जैसाकि की मैझे खोल लिया है आँज में देखिए इसके जो ऊपर तरीके से वर्क हो रही है तो हमें सिर्फ यही बटन चींज कर दिना पूरा स्ट्रीप और मौरब ऑवाम खोलने की ज़रूत नहीं है तो देख पाराऊं जैसे की अब यहां पर देखिए बटन प्रेस करने पर हमारा जो बटन है वह प्रॉपर तरीके से वर्क हो रहा है मोबा थे आका को पेकर आपको रहे लए पहले क्यों को काम है तो कियो करना है तो अब यहां पर की मदद से आइर को मैंने बटण को बटन के वहोर्ट करके रATOR करने हैं तो आइरेन जो है आपके बटन को पूरी दर से मेल्ड करके उसको आराज साहने से निकाल देगा जैसे कि आप देख सकते हैं जैसा की मेरा निकल चुका है तो ऐसे में क्या है अपना काम हो जाता है आराम से और डैमज मी नहीं था अब यहां पर देखिए मैं तो यह देखिए प्रॉपर तरीके से वर्क हो रहा है और कोई दिक्केत नहीं है तो फिर अब हम लोग यहां पर क्या करेंगे इसको पॉइंट को रिसोल्डर करेंगे और जो नया वाला बटन है जो नया बटन हम लोग मार्केट से लेके आए हैं उस बटन को यहां पर हो जाता है जल्डी सोल्ड हो जाता है वहां पर तो ज्यादा दिक्कत भी नहीं आती क्योंकि बटन देखिए बहुत ही नाजुक होता है ज्यादा आप आयरें से हीट करेंगे ना तो वह डैमेज होने का चांस रेता वह पिखल जाजा है तो अपने को नया लागाना बड़े मैं यहां पर निकाल ले रहा हूं और उसको लगाएंगे हम लोग ने अपने वाले मुबाइल फोन के अंदर ठीक है चलिए इसका काम हो गया साइड में रखेंगे तो अब देखिए जैसे कि मुबाइल फोन के स्क्रीन पर देख सकते कि यह जो है बहुत ही चोटा सा बटन ह तो इस बटन को अपने को आराम से यहां पर रखना है और इसको सोल्डिंग कर देना है तो देखिए सोल्डिंग करने के टाइम पर ध्यान रखिएगा कि बटन को आप पर्फेक्ट तरीके से पहले अर्जेस्ट कर दीजिए और हलका सा नाखोन या ब्लेड या चेम्टी जी इसकी भी मदद आप ले सकते हैं जिससे भी आपको सूटेबल लगता है उसको हलका सा प्रेस करके रखिए और अपने बटन को जो है असानी से सोल्डिंग कर दीजिए और दोस्तों देखिए बटन भले ही दो मिनिट की जगा तीन मिनिट लेजिए आप लेकिर उसको परफे लेकिए रजिसे अनकी बाद ही स्वींग करना है अनुस्ति पॉर्ट कर दिया हो शो चाहिए और अच्छी तरे की की सव्कों करते नहां दोनों तरफ से करना सिर्ट पर international और की और यहां पर देख करते हैं जैसा कि हमारा बटन जो हो आयों होने के बात भी एक दम अब क्वर्यों से वर्क होने लग घ्या है अब देख है यहां पर चेक कर सकते हैं जैसा कि नया टेपिंग भी आप लगा सकते हैं कोई दिक्कत नहीं है नहीं लगाना चाहे तो भी नहीं भी लगा सकते हैं ने उश्च नहीं हें खोई समय सय नहीं आने यह अने आने वाली है कि इसका स्पीक जो है वह वार्क नहीं होता है मतलब होता है बहुत ही श्लो साउंड रहता है उसका है है तो इसको भी लोग झाल आए तो इसको भी वंuto दूसरी प्रावलम है तो यहां पर देखिए इन्होंने वीडियो कुछ रखा है तो वीडियो हम लोग ले करेंगे और आडियो सुने कोशिस करेंगे जैसा कि मैं सुन पार हो देखिए यहां पर वॉल्यूम जो है वह फुल है लेकिन स्लो आवा जा रही है तो अपने को ज्या काल में वॉल्यूम जो हो काफी ज्यादा इंक्रीज हो चुका है कि अगरे कि देखिए तो अगरे कि अचिक पारें सुन पार रहे हैं यहां पर मैंने ज्दा कुछ ने कि यह खाली पीन किया है चिंटी को मैंने अंदर डालके जो डूस्तों गरागे इसको प्रूम किया है औ इंटरीज हो चुका है वह वाल्यूम जो है वह प्रॉपर तरीकी से सही हो गया है तो अपने को इसमें नया इस्पीकर में डालने की जरूत नहीं पड़ी है और अपने काम सामने होते हुए देखिए भी पा रहे हैं हमने ज्यादा कुछ ने किया है खाली पावर बटन को ज इतना ही था अगर आपको वीडियो से रिलेटेड कोई भी दिक्कत है कोई भी पॉइंट नहीं समझ में आया है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं मैं आपके हरे क्वेश्चन का आंसर दूंगा देखिए जैसा कि बटन हमारा एकदम परफेक्ट तरीके से वर्क हो रहा है त तो अगर बैटन से रिलेटेड आपके पास कोई भी प्रावलम आती ही दोस्तों तो आपको पता है कि आभी किस तरह की स्टेप्स लेने है कैसे इसको करना है के अधि झाल झाल